आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फ़ोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न दिया गया है, समुद्री अर्चिन के DNA में जो द्विकुण्डलित होता है, सत्रह प्रतिशत बेस सायटोसिन के दिखाए गए। इस DNA में अन्य तीन बेसों की प्रत्याशित प्रतिशतता क्या होगी? तो दोस्तों, हमें बताया गया है कि जो एक समुद्री अर्चिन का DNA है जो कि द्विकुण्डलित है और इसमें सत्रह प्रतिशत सायटोसिन क्षार उपस्थित होता है और हमें बताना है कि अन्य तीन क्षारों की प्रतिशत मात्रा इसमें क्या होगी। ठीक है, तो दोस्तों जो DNA होता है इसका पूरा नाम डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, और यह क्या होता है, न्यूक्लियोटाइडों का बहुलक होता है। ठीक है, इसमें चार क्या होते हैं, नाइट्रोजनी बेस होते हैं, एडिनिन, ठीक है, थाइमिन, गुआनिन और सायटोसिन। जो एडिनिन होता है यह किससे जुड़ता है, थाइमिन से जुड़ता है, और गुआनोसिन जो है यह तीन हाइड्रोजन बंधों के द्वारा सायटोसिन से जुड़ा होता है। तो हमें यहाँ पर प्रश्न में क्या दिया गया है कि सायटोसिन जो है यह DNA में कितना है, सत्रह प्रतिशत है। ठीक है, तो गुआनोसिन भी कितना होगा, सत्रह प्रतिशत, क्योंकि सायटोसिन जो है यह गुआनिन से जुड़ा होता है। तो यह सत्रह और सत्रह कितना हो जाएगा, चौंतीस प्रतिशत क्या होते हैं, गुआनिन और सायटोसिन होते हैं। ठीक है, अब चौंतीस में से सौ प्रतिशत होता है, उसमें से चौंतीस अगर हम माइनस कर दें तो कितना बचेगा, छाछठ प्रतिशत। और छाछठ प्रतिशत क्या होगा, क्या होगा, थाइमिन और एडिनिन। तो दोस्तों थाइमिन जो होता है एडिनिन से जुड़ता है, अतः तैंतीस प्रतिशत क्या होगा, थाइमिन होगा, और तैंतीस प्रतिशत क्या होगा, एडिनिन होगा। ठीक है, और इस प्रकार से कुल मिलाकर सौ प्रतिशत क्या होंगे, चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक होंगे। तो हमें यहाँ पर पहला विकल्प दिया गया है गुआनिन सत्रह प्रतिशत, एडिनिन सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत और थाइमिन बत्तीस दशमलव पाँच प्रतिशत। तो दोस्तों यह विकल्प गलत है, गुआनिन सत्रह प्रतिशत होगा परंतु एडिनिन और थाइमिन गलत दिए गए हैं। दूसरा है गुआनिन सत्रह प्रतिशत, एडिनिन तैंतीस प्रतिशत और थाइमिन तैंतीस प्रतिशत। तो दोस्तों यह DNA में जो अन्य तीन बेस हैं उनकी प्रतिशत मात्रा है। ठीक है, और जो तीसरा विकल्प दिया गया है गुआनिन आठ दशमलव पाँच प्रतिशत, एडिनिन पचास प्रतिशत और थायमिन चौबीस दशमलव पाँच प्रतिशत। तो दोस्तों यह विकल्प भी गलत है। और चौथा और आखिरी विकल्प है गुआनिन चौंतीस प्रतिशत, एडिनिन चौबीस दशमलव पाँच प्रतिशत और थायमिन चौबीस दशमलव पाँच प्रतिशत, यह भी गलत है। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न का सही उत्तर होगा तीस, दूसरा विकल्प। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।